और जोली बुलेटिन की शुरुवात कर रहे हैं इस वक्की बड़े कबर के साथ जोकी जैपर से सामने आ रही है भारत निर्वाचन आयोग, CEO, राजस्थान और जिला निर्वाचन अधिकारी को लिखित में शुकायत दी गई है पीसे से चीफ गोवन सिंग दोटासरा के साथ ही रघुशर्मा, राम सिंग कस्वा और जस्वन्त गूजर के दसकत ये शुकायत पर मौजूद है इनके दसकत और आदर शाच्वाचन सहीता के नियम 32 का उलंगन इसमें बताया गया है साथ ही टीटी को मंत्री बनाए जाने को वोटर्स के लिए प्रलोभन जैसा बताया गया है आकुतादे भारत निर्वाचन आयोग से इस मामले में कारवाई की मांगी गई है और इस खबर पर जाद अच्वानकारी के साथ से होगी शशी मोहनवार साथ पोल एपिजोट रहे है शशी कल से जब से टीटी ने शपत ग्रहन की थी उसके बाद से डोटासरा जो है पूरी तरीकी से मुखरों कर आवाज उठा रहे थे करके इस मामले को जलत बताया है बारत मिरवाचन आयोग का जहाना कर्शित किया है और आज कॉंग्रिस की नेता संयम लोड़ा रभू शर्वा जस्वंत गूर्जर और राम सिंक स्वा बारत मिरवाचन आयोग के जो सीएओ का दफ्तर होता है चीफ इलेक्शन आफिसर का दफ्तर होता है जायस्तान का वहां पहुंचें उन्होंने आयोग के प्रसेनिदियों को शिकायत दी है और यह कहा है कि जो आदर्शाचार सहीता की पालना के लिए नियम बना रखे हैं उसमें नियम संक्या 32 का स्टाफ तर पर उवलंगन इसे बताया कहा टीटी को शपत दिलाने से वोटर्स को बनकार इस मामला में आयोग的 कि βताल की मांचीर तो वे Sir कभी रूख इस वामले में कर सकते हैं. किसी भी व्यक्ति को मंत्री परिशद में शामिल कर सकते हैं और उस व्यक्ति को 6 महीने के बीतर चुनाव लड़ना होता है. तो बीजेपी का यही करना है कि इसमें कोई बात गलत नहीं है. कर जब टीटी का शपत ग्रेंड हुआ था, उसके बात जब हमने उनसे बात शित की थ दौनों पक्षों के अपने अपने दर्ख हैं, एक संवेधusicनि की अनुच्य दोगे रहे मिल थे रहे हैं यहाद कि न अचर साही था था कि क्लॉज का हवाला दे रहे हैं. तो दोनों पक्ष उनकर के भारतमिरवाचन आयोग देखते हैं क्या पस्वाइपा है? अलार कि आय बहुत शुक्रे आपका मासा चुड़ने के लिए बाच्वेद के लिए